दोस्तों फाइनली मेरा Realme GT Master Edition device में जो Latest Update आया है वो मेरा डिवाइस में रिसीव हो चुका है और मैंने इसको सक्सेसफुली अपडेट भी किया। और अपडेट करने के बाद लगभग मैंने इसको टू डेज यूज़ किया, फिर जाके आज हम इस वीडियो में इसका फुल डिटेल्स रिव्यू देने वाला हूँ। तो दोस्तों अगर आपके पास Realme GT Master Edition device है तो आप वीडियो को एंड तक देखते रहिए। तो यह चलते हैं आज के इंटरेस्टिंग वीडियो के तरफ। दोस्तों सबसे पहले चेकआउट कर लेते हैं मेरा डिवाइस में कौन सा वर्जन इंस्टॉल है। दोस्तों इसलिए चलते हैं सेटिंग, फिर यहाँ पे चलते हैं अबाउट डिवाइस। आप यहाँ पे देख लीजिए Realme GT Master Edition, ऊपर में देखिए Realme UI 4.0 officially version. Just मैं इसमें क्लिक किया चेकिंग फॉर अपडेट। आप नीचे में यहाँ पे देख लीजिए version up to date R M X three three six zero Realme GT Master Edition का आर एम एक्स नंबर है। आप अपडेट का वर्जन भी चेकआउट कीजिए thirteen dot one dot zero dot one five eight E X zero one official version, मतलब जो Latest Update आया है वो मेरा डिवाइस में इंस्टॉल है। और इसका जो साइज था लगभग 600 MB का अराउंड था, तो मुझे ठीक याद नहीं है अपडेट का साइज। अगर आपको याद है तो आप जरूर नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना। तो गाइस अभी यहाँ पे चलते हैं अबाउट इस वर्जन के ऊपर। यहाँ पे थोड़ा सा गाइस लोडिंग हो रहा है, आप यहाँ पे देख सकते हो। सबसे पहले आपको देखने को मिलेगा integrate December 2023 Android security patch. इसका मतलब आपको 5 दिसंबर का सिक्योरिटी पैच देखने को मिलेगा। उसके साथ साथ improve system performance and stability, जो हर एक अपडेट के साथ लिखा जाता है, इसका काम कुछ भी नहीं होता है। तो आपको यही देखने को मिलेगा अपडेट लॉक या फिर चेंज लॉक में, लेकिन इसके साथ कुछ बग को या फिर फिक्स किया जा रहा है। तो आपको मैं बताऊंगा कौन सा कौन सा वो बग फिक्स किया जा रहा है, तो आप वीडियो को एंड तक देखते रहिए। दोस्तों सबसे पहले देख लेते हैं कौन सा सिक्योरिटी पैच देखने को मिलता है इस अपडेट के साथ। अबाउट डिवाइस, यहाँ पे चलते हैं एंड्रॉइड वर्जन। आप यहाँ पे देख लीजिए 5 दिसंबर 2023 का एंड्रॉइड सिक्योरिटी पैच मिल रहा है, जो बहुत ही अच्छा काम किया है रियलमी ने। लेटेस्ट तो नहीं है, अभी 2024 रनिंग है, लेकिन फिर भी आपको ओल्ड डिवाइस में लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच दिया है रियलमी ने, तो बहुत ही अच्छा काम किया है। दोस्तों सबसे पहले कौन सा कौन सा प्रॉब्लम या फिर बग को फिक्स किया जा रहा है वो देख लेते हैं, फिर लास्ट में जानूंगा कौन सा कौन सा बग इस अपडेट के बाद दोबारा से आपको देखने को मिल रहा है, वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले जान लेते हैं कौन सा कौन सा प्रॉब्लम फिक्स किया जा रहा है। तो दोस्तों सबसे पहला जो प्रॉब्लम देखने को मिल रहा था नेक्स्ट अपडेट के साथ वो है कैमरा में। दोस्तों कैमरा में फोर के सी एफ पी एस में वीडियो रिकॉर्डिंग में बहुत ज्यादा दिक्कत आ रहा था, कैमरा लैग कर रहा था। देखिए मेरे यहाँ पे one zero eight zero F P S यहाँ पे ऑप्शन है, लेकिन मैं जैसे यहाँ पे फोर के थर्टी एफ पी एस में सिलेक्ट करता हूँ, फिर देखिए यहाँ पे स्मूथली यहाँ पे वीडियो रिकॉर्डिंग हो रहा है, कोई भी इशू अभी नहीं है। लेकिन पहले गाइस से बहुत ही ज्यादा जिटरेंस देखने को मिल रहा था, लैग हो रहा था, रुक रुक के वीडियो शूट हो रहा था, लेकिन अभी ये प्रॉब्लम यहाँ पे बिल्कुल यहाँ पे सॉल्व हो चुका है। आप यहाँ पे देख लीजिए कैमरा ऑन है, फोर के थर्टी एफ पी एस में सिलेक्ट है, फिर भी यहाँ पे देखिए कोई भी जिटरनेस देखने को नहीं मिल रहा है, बहुत ही स्मूथली यहाँ पे वीडियो रिकॉर्डिंग हो रहा है, लेकिन पहले ये नहीं होता। तो अगर आपने इस बात को नोटिस किया था पिछले अपडेट के बाद, आप जरूर नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना।
मैं वीडियो शूट करता रहता हूँ, इसलिए मैंने बग को नोटिस किया था, मुझे बहुत ही ज़्यादा दिक्कत हो रहा था, लेकिन फाइनली ये प्रॉब्लम यहाँ पे फिक्स हो चुका है। दोस्तों नेक्स्ट जो प्रॉब्लम आ रहा था नेक्स्ट अपडेट के साथ वो था सिस्टम लैगिंग इशू। सिस्टम बहुत ही ज़्यादा लैग कर रहा था, डिवाइस में बहुत ही ज़्यादा लैगिंग इशू देखने को मिल रहा था, डिवाइस रुक रुक के चल रहा था। लेकिन इस अपडेट को करने के बाद मैंने लगभग टू डे मैंने इसको यूज किया, मुझे एक भी टाइम लैगिंग इशू नहीं मिला है, एक भी टाइम डिवाइस नहीं रुका है, बहुत ही स्मूथली यहाँ पे डिवाइस रन हो रहा है, कोई भी इशू मुझे लैगिंग के रिगार्डिंग अभी तक नहीं मिला है। उसके साथ साथ ऐप ओपनिंग और क्लोजिंग भी आपको बहुत ही फर्स्ट देखने को मिलेगा, इसका एनिमेशन भी बहुत ही कूल है। यहाँ पे भी आपको कोई भी इशू अभी देखने को नहीं मिला है। मैं जब तक डिवाइस को अपडेट किया बहुत ही स्मूथली यहाँ पे ऐप ओपनिंग और क्लोजिंग हो रहा है। लेकिन पिछले अपडेट के बाद बहुत ही ज्यादा डिवाइस लैग कर रहा था, ओपन ही नहीं हो रहा था, एप्लीकेशन क्रैश कर रहा था, लेकिन वो ये प्रॉब्लम यहाँ पे फिक्स हो चुका है। उसके साथ साथ आप रैम मैनेजमेंट भी देख सकते हो, रैम मैनेजमेंट भी बहुत ही अच्छा हो चुका है डिवाइस में। आप फिलहाल स्क्रीन पे देख लीजिए। दोस्तों नेक्स्ट जो प्रॉब्लम देखने को मिला था वो है चार्जिंग स्पीड के रिगार्डिंग। तो नेक्स्ट अपडेट के साथ चार्जिंग स्पीड बहुत ही ज्यादा स्लो हो चुका था, चार्ज बहुत ही ज्यादा टाइम ले रहा था फुल चार्ज होने में। लेकिन इस अपडेट के बाद जो चार्जिंग स्पीड है वो आपको थोड़ा सा फिक्स देखने को जरूर मिलेगा। अभी थोड़ा सा इंक्रीज हुआ है चार्जिंग स्पीड, चार्जिंग स्पीड तो थोड़ा सा इंक्रीज हो चुका है, लेकिन दोस्तों जो बैटरी बैकअप है अभी भी आपको ठीक वैसा ही देखने को मिलेगा जो नेक्स्ट अपडेट के साथ प्रॉब्लम देखने को मिला था। आप अगर Realme community page में जाओगे तो आपको बहुत सारे बैटरी बैकअप के रिगार्डिंग इशू के रिगार्डिंग आपको पोस्ट देखने को मिलेगा। लेकिन इस अपडेट के बाद भी बैटरी बैकअप में आपको कोई भी इंप्रूवमेंट देखने को नहीं मिलेगा। बैटरी बैकअप बहुत ही ज्यादा घटिया हो चुका है। मैंने वीडियो शूट स्टार्ट किया था 50% चार्ज लेके, लेकिन आप भी आप देख लीजिए 41% चार्ज हो चुका है। लगभग 4 टू 5 मिनट के अंदर 10% बैटरी ड्रेन हो रहा है मेरा डिवाइस में। तो बैटरी बैकअप के रिगार्डिंग कोई भी सॉल्यूशन नहीं आया है। तो दोस्तों आपका डिवाइस में क्या हाल है बैटरी बैकअप के रिगार्डिंग, आप जरूर नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना। और दोस्तों मैंने Realme community का जो फीडबैक का लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप वहां पे जाके बैटरी बैकअप के रिगार्डिंग जो भी कॉम्प्लेन है आप डाल सकते हो, आप जरूर डालिए, नहीं तो आपका डिवाइस या फिर मेरा डिवाइस में Realme GT Master Edition battery backup कभी भी इंप्रूव नहीं होगा। आप जरूर कुछ प्रॉब्लम भी जान लेते हैं जो इस अपडेट के बाद मैंने नोटिस किया।
तो अभी फीडबैक शेयर कर दीजिए।
जो सबसे पहला जो प्रॉब्लम आपको देखने को मिलेगा वो है यूट्यूब वीडियो के रिगार्डिंग।
मैं।
देखिए ये जो वीडियो है फोर के सिक्सटी एफ पी एस का वीडियो है, देखिए कितना ज्यादा रुक रुक के वीडियो यहाँ पे चल रहा है। आप फिलहाल यहाँ पे देख लीजिए, बहुत ही ज्यादा आपको जिटरनेस देखने को मिल रहा है फोर के में वीडियो में यूट्यूब में। तो ये जो प्रॉब्लम है इस अपडेट के बाद देखने को मिल रहा है। तो अगर आपका डिवाइस में प्रॉब्लम है तो आप जरूर नीचे कमेंट बॉक्स से कमेंट करके बताना।
दोस्तों नेक्स्ट जो इशू आपको इस अपडेट के बाद देखने को मिलेगा वो है ब्राइटनेस के रिगार्डिंग। मैं यहाँ पे देखिए ब्राइटनेस को जैसे ही फुल के यहाँ पे थोड़ा थोड़ा आपको फ्लिकरिंग इशू देखने को मिलेगा डिस्प्ले में। दोस्तों ये जो प्रॉब्लम है शायद सभी का डिवाइस में हो रहा है। मैंने कुछ दिन पहले एक Realme GT का रिगार्डिंग वीडियो अपलोड किया था, वहाँ पे कॉमेंट बॉक्स में बहुत सारा कॉमेंट आया है फ्लिकरिंग इशू के रिगार्डिंग, तो शायद आपका डिवाइस में प्रॉब्लम हो रहा है, लेकिन इस अपडेट के बाद भी ये प्रॉब्लम थोड़ा सा ज्यादा देखने को मिला है मेरा डिवाइस में। मैं जब तक यूज किया मेरा डिवाइस में लगभग 5 टू 10 मिनट के बाद बाद डिवाइस में फ्लिकरिंग इशू देखने को मिला है। दोस्तों ये आपको छोटा मोटा कुछ प्रॉब्लम देखने को मिलेगा Realme GT Master Edition device में इस अपडेट के बाद, लेकिन उसके अलावा इतना ज्यादा मेजर कोई भी इशू नहीं है। तो आप ही जान लेते हैं इस अपडेट के बाद जो सिस्टम एप्लीकेशन है वो अपडेट हुआ या फिर नहीं। उसके बाद अंतुतु बेंचमार्क स्कोर भी मैं टेस्ट करने वाला हूँ। तो सबसे पहले जो सिस्टम एप्लीकेशन है उसका वर्जन इस अपडेट के बाद चेकआउट करके देख लेते हैं। दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे चलते हैं माई फाइल एप्लीकेशन की तरफ। आप देख लीजिए इसका वर्जन है 14.5.3। ये आपको एंड्रॉइड 14 का एप्लीकेशन देखने को मिलेगा, जो एंड्रॉइड 13 Realme UI 4.0 में भी आपको देखने को मिल रहा है। Realme GT Master Edition device में आप यहाँ पे देख लीजिए 14.5.0 लेटेस्ट एप्लीकेशन है माई फाइल, तो बहुत ही अच्छा काम किया है रियलमी ने। उसके बाद यहाँ पे चलते हैं कैमरा एप्लीकेशन, इसका वर्जन भी देख लीजिए 3.536.40, ये भी आपको लेटेस्ट कैमरा एप्लीकेशन देखने को मिल जाएगा Realme GT Master Edition device में इस अपडेट के बाद। उसके बाद और भी जितने सारे सिस्टम एप्लीकेशन है उसका वर्जन देख लेते हैं। चलते हैं गाइस फोन मैनेजर की तरफ, इसका वर्जन भी आप यहाँ पे देख लीजिए 13.14.2.c1। ये आपको थोड़ा सा पुराना वर्जन देखने को मिल रहा है, ये एंड्रॉइड 13 का है। अगर आप एंड्रॉइड 14 का फोन मैनेजर एप्लीकेशन इंस्टॉल करना चाहते हो आपका डिवाइस में तो आप मेरा official Telegram channel Realme Oppo system application updated को ज्वाइन हो जाओ, लिंक आपको वीडियो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे चलते हैं थीम स्टोर एप्लीकेशन की तरफ, इसका वर्जन देख लीजिए 9.6.5, ये भी आपको लेटेस्ट एप्लीकेशन मिल जाएगा इस अपडेट के बाद। दोस्तों उसके बाद और भी जितने सारे सिस्टम एप्लीकेशन है उसका वर्जन चेकआउट कर लेते हैं। कैलेंडर एप्लीकेशन की तरफ आप देख लीजिए 10.2.5162, ये भी आपको थोड़ा सा पुराना वर्जन देखने को मिल जाएगा। जो कैलकुलेटर एप्लीकेशन है इसका वर्जन देख लीजिए 14.2.4, ये भी आपको एंड्रॉइड 14 का लेटेस्ट एप्लीकेशन मिल जाएगा। तो बहुत ही अच्छा काम किया है रियलमी ने, जो लेटेस्ट एप्लीकेशन है वो यहाँ पे दे रहा है। उसके बाद जो वेदर एप्लीकेशन है इसका वर्जन भी देख लीजिए 14.1.4, ये भी आपको लेटेस्ट एप्लीकेशन मिल जाएगा, एंड्रॉइड 14 का एप्लीकेशन है। तो बहुत ही अच्छा काम किया है इस अपडेट में, आपको बहुत सारे लेटेस्ट एप्लीकेशन देखने को मिलेगा जो एंड्रॉइड 14 का है, लेकिन फिर भी आपको Android 13 Realme GT Master Edition में मिल रहा है, तो आप अपडेट को कर सकते हो। दोस्तों उसके बाद इस अपडेट के बाद जो अंतुतु बेंचमार्क स्कोर है वो भी देख लेते हैं। मैंने इस अपडेट को करने के बाद अंतुतु बेंचमार्क स्कोर टेस्ट किया था और फिर उसके बाद एक स्क्रीनशॉट मैंने ले लिया था। आप यहाँ पे देख लीजिए Realme GT Master डिवाइस में अंतुतु बेंचमार्क स्कोर आपको five lakh three thousand ninety seven hundred six का आसपास देखने को मिल जाएगा। तो अंतुतु बेंचमार्क स्कोर आपको ठीक ठाक देखने को मिलेगा। जो परफॉर्मेंस आपको नेक्स्ट अपडेट के साथ देखने को मिल रहा था आपको सेम टू सेम परफॉर्मेंस इस अपडेट के बाद भी देखने को मिलेगा। अंतुतु बेंचमार्क स्कोर में आपको कोई भी डिफरेंस नहीं मिल रहा है Realme GT Master Edition device में इस अपडेट को बाद।
दोस्तों ये रहा
RealmeGTMasterEdition device का 158 अपडेट का फुल डिटेल्स रिव्यू। शायद आपको वीडियो पसंद है। अगर आपका डिवाइस में इसके अलावा कोई बग या फिर कोई भी प्रॉब्लम आपको मिला है तो आप जरूर नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना, और मैंने फीडबैक का लिंक शेयर कर दूंगा, आप वहां पे जाकर फीडबैक भी शेयर कर सकते हो। आप 100% फीडबैक शेयर करना। तो यार आज का वीडियो इतना ही था, शायद आपको वीडियो पसंद है। वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को मत भी subscribe करके रखना। बहुत सारे इंटरेस्टिंग वीडियो आने वाला है इसी चैनल में, तो गाइस जाओ फटाफट चैनल को subscribe कर लो। तो यार मिलते रहो अपने इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक टाटा गुड बाय, जय हिंद।